तो भाइयों हमारी सिटी में आ चुकी है SCARY TEACHER, जो कि बिना बताए किसी के भी घरों के अंदर घुसकर बच्चों को किडनैप कर लेती है। इसने डायनासोर के बच्चों को भी नहीं छोड़ा है। दोस्तों ये SCARY TEACHER घर घर में जाकर बच्चों को अपने साथ में जाने के लिए बोलती है।
ओए बच्चे आजा मेरे साथ, मैं तेरे को चॉकलेट दूँगी, पेप्सिया पिलाऊँगी।
और जो भी इसके साथ में जाने के लिए इसको मना कर देता है वो उसको जमीन पर पटक पटक के मार देती है और फिर घर से भाग जाती है। दोस्तों उसने मेरे एक डायनासोर के बच्चे को मार दिया है और बाकी डायनासोर के बच्चों को वो अपने साथ में लेके जा चुकी है। ये देखो भाई, ये तो मेरे साथ में था इसलिए ये बच चुका है।
मालिक वो टीचर मुझे भी पकड़ कर लेके चली जाएगी।
हाँ, तुम्हें उस SCARY TEACHER से बच के रहना पड़ेगा जब तक कि पुलिस वाले उसको पकड़ नहीं लेते। वैसे भाई उसने हमारी सिटी के बच्चों को नहीं, उसको पता लग चुका है कि जुरासिक पार्क में भी बहुत सारे बच्चे रहते हैं, इसलिए वो सीधा जुरासिक पार्क में भी जाने लग गई है। दोस्तों फ्रैंकलिन बस कुछ ही देर के लिए अपने घर से बाहर क्या गया, वो टीचर इसके घर के अंदर घुस गई। भाई इसको बिल्कुल भी पता नहीं था कि वो इसके घर के आसपास होगी। और यहाँ पे देखो भाई उसने क्या किया, बेचारा डायनासोर का बच्चा उसके साथ में जाने के लिए उसको मना किया होगा, तभी भाई उसने इसको भी मार दिया। वैसे भाई वो टीचर पहले बहुत अच्छी थी भाई, बच्चों का अच्छे से ख्याल रखती थी, लेकिन उसके दिमाग में पता नहीं कौन सा झटका लगा कि वो बच्चों की दुश्मन बन चुकी है। अब तो उसको रोकना भाई इम्पॉसिबल जैसा मेरे को लग रहा है। लेकिन हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि जितने भी बच्चे अभी तक किडनैप हुए ना वो वापस से मिल जाए। वैसे परी तू घर के अंदर ही रहना, हम लोग ढूँढने के लिए जा रहे हैं तुम्हारे साथियों को, तुम्हारे भाई बहनों को, ठीक है? अपने घर के अंदर ही रहना। वैसे भी भाई वो कभी भी दोबारा से आ सकती है, उसका पता भी नहीं चलता है। वैसे मैं अपने साथ में लेके जा रहा हूँ दो बड़े बड़े डॉगी जिनकी सूंघने की क्षमता काफी ज्यादा है भाई। ये लोग चुटकियों के अंदर उस SCARY TEACHER को ढूंढ लेंगे और उस SCARY TEACHER ने जिन बच्चों को किडनैप किया है ना उन लोगों को भी ये डॉगी लोग ढूँढने में मदद करेंगे। इसीलिए तो भाई मैं इन दोनों को ले जा रहा हूँ। चलो भाई चलते हैं उस SCARY TEACHER और उन बच्चों को ढूँढने के लिए। वैसे मुझे भी नहीं पता कि भाई उस SCARY TEACHER का घर कहाँ पे है, लेकिन मुझे ये जरूर पता लग चुका है कि वो टीचर से भाई एकदम डरावनी चुड़ैल बन चुकी है, जो कि डायनासोर के बच्चों के साथ साथ उनके अंडे भी चुराने लग गई है। भाई ये तो काफी गलत बात है भाई, जिन अंडों के अंदर से अभी तक बच्चे भी नहीं निकले ना वो उन अंडों का क्या करेगी भाई, अभी मेरे को भी नहीं पता। लेकिन उसने बहुत सारे अंडे भी चुरा लिए हैं, लेकिन आज उसकी खैर नहीं है भाई। आज वो जैसे ही मिलेगी हम लोग उसको जेल के अंदर डाल देंगे, ठीक है भाई। वैसे ये डोगी लोग है ना उसको पकड़ लेंगे, काट लेंगे। मेरे को आराम से जाना पड़ेगा, यानी रोड को आराम से क्रॉस करना पड़ेगा, क्योंकि भाई सामने से गाड़ी अभी आ रही है काफ़ी स्पीड से, मेरे को धीरे धीरे भाई चलाना पड़ेगा। और ये डोगी लोग भी नीचे गिर सकते हैं बेचारे। चलो भाई अभी यहाँ से निकलते हैं। तो हम जाएँगे सबसे पहले उस जगह पे जहाँ पे कोई भी नहीं जाता है भाई। उस चुड़ैल के लिए वो जगह काफी अच्छी रहेगी भाई छुपने के लिए, इसीलिए तो मैं सबसे पहले वहीं पे जा रहा हूँ। यार हम लोग जाएँगे कंस्ट्रक्शन एरिया के अंदर। और डोगी लोगों तुम आराम से बैठ जाओ भाई, गिर मत जाना। वैसे भी गाड़ी काफी स्पीड में चल रही है, अगर गिर गए ना तो फिर तुम्हें वापस बैठाने में काफी मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। वैसे डोगी लोगों तुम्हें यानी उन लोगों को ढूंढना ही पड़ेगा, क्योंकि उसने बहुत सारे डायनासोरों के बच्चों को अपनी बातों के अंदर उलझाया है, अपने जाल के अंदर फंसाया है और उन सबको वो अपने साथ में लेके जा चुकी है। हमें उन सबको ढूंढना ही पड़ेगा। चलो भाई अभी हम लोग कंस्ट्रक्शन एरिया के अंदर तो पहुंच चुके हैं, लेकिन ये भाई काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। हम लोग उनको ढूंढेंगे तो ढूंढेंगे कैसे भाई, यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। वैसे डर तो बस एक ही बात का है कि कहीं वो SCARY TEACHER हमारे फ्रैंकलिन भैया को ही ना पकड़ ले। भाई ये आया है उन सबको बचाने के लिए, कहीं वो इसी को ना पकड़ कर बंदी बना ले। वैसे हम लोग बंदी नहीं बनने वाले भाई, मेरे साथ में काफ़ी खूंखार वाले डॉगी है भाई, ये उसको चीर फाड़ कर खा जाएंगे। है तो भाई वो इंसान ही ना, वो रियल में थोड़ी चुड़ैल है। वैसे भाई मेरे डॉगी लोग एकदम से जंप मार चुके हैं, मेरे को कार यहीं पे रोकनी पड़ेगी और जल्दी से जाकर उन सबको बताना होगा कि तुम्हें क्या करना है। तो यार तुमको पता है क्या करना है, तुम्हें यानी उनकी स्मेल सूंघनी पड़ेगी डायनासोर के बच्चों की, ठीक है। मैं उनके ऊपर बैठ जाता हूँ और अभी उन सभी को ढूंढना चालू करते हैं। भाई भागो रे भागो जल्दी जल्दी, तुम्हें स्मेल आएगी ना वहीं पे जाना, ठीक है, यानी इधर उधर मत भागना। ओके भाई इनको इस तरफ स्मेल आ रही है, क्या भाई दूसरी तरफ आ रही है क्या, किस तरफ जा रहे हैं ये लोग, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है भाई। ये लोग मेरे को कहाँ पे लेके जा रहे हैं, अपने घर पर थोड़ी जा रहे हैं दोबारा से। ओ ये यहाँ पे रुक चुके हैं, क्या हुआ भाई, ये यहाँ पे रुक चुके हैं क्या? इस वाल के पीछे है क्या वो डायनासोर के बच्चे या फिर SCARY TEACHER, मुझे नहीं पता भाई, उतर के देखना पड़ेगा। यार ये लोग यहाँ पे रुक चुके हैं, देखो भाई ये एक तो अपनी मुंडी भी इसके अंदर यानी डाल चुका है। बढ़िया भाई बढ़िया, यानी इन लोगों को कुछ ना कुछ तो यहाँ पे मिला है भाई, मेरे को ही देखना पड़ेगा एक सेकंड। ये देखो भाई फिर से अपनी मुंडी इसके अंदर घुसा लिया है, लगता है कि इसको भाई खजाना मिल चुका है, यानी खजाना मतलब वो SCARY TEACHER. चलो भाई जल्दी से भाग कर मैं इस वाल के ऊपर चढ़ जाता हूँ, इस दीवार के ऊपर। ठीक है भाई एक मिनट जाके तो देखूँ ना, कहीं मैं खुद ना फंस जाऊँ भाई, क्योंकि कुछ भी। ओ सेठ भाई मैं तो नीचे गिर गया। अरे मेरे को कुछ दिखाई क्यों नहीं दे रहा है, यहाँ पे कोई है क्या भाई, क्या हुआ मेरे साथ में? ओ मैं अंदर आ चुका हूँ। अरे भाई इतने सारे डायनासोर के बच्चे यहाँ पे फंसे हुए हैं, बेचारे भूखे प्यासे। ये देखो भाई हमारा बिट्टू भी बेचारा इधर ही है। वाह भाई हमने इतने सारे बच्चों को ढूंढ लिया है भाई, केवल उन डॉगियों की वजह से ही हम लोग इनको ढूंढ पाए हैं, वरना हम लोग तो भाई इन लोगों को कभी भी नहीं ढूंढ पाते। SCARY TEACHER ने भाई बहुत ज्यादा दिमाग लगाया है, चारों तरफ से इन बच्चों को दीवार के अंदर बंद कर दिया है। ये देखो भाई यहाँ पे भी दीवार लगी हुई है। चलो भाई इन सबको अभी निकालने का टाइम आ चुका है, मैं एक एक करके इन सभी वाल को तोड़ देता हूँ, तभी भाई ये बच्चे लोग यहाँ से निकल पाएंगे। मेरे को एक सेकंड सबसे पहले तोप निकालनी पड़ेगी, तब जाकर भाई ये दीवार टूटने वाली है। चलो भाई मैंने इन सब के लिए दरवाजा खोल दिया है, अभी ये सारे के सारे बच्चे यहाँ से भागने वाले। अरे क्या कर रहे हो भाई, जल्दी जल्दी भागो यहाँ से, SCARY TEACHER कभी भी आ सकती है। निकल रहे भाई तू भी निकल मेरे साथ साथ में।
आ जाओ भाई, ये सब लोग जाएंगे दोबारा से जुरासिक पार्क में, या फिर तुम लोग मेरे घर के अंदर भी छुप सकते हो, या फिर पुलिस स्टेशन भी जा सकते हो। पुलिस वालों को बताओ कि तुम्हारे साथ में उस टीचर ने क्या किया। भाई डोगी लोग आ जाओ मेरे पीछे पीछे, हम लोग यानी किसी और जगह पे जाएंगे बाकी बच्चों को ढूंढने के लिए, क्योंकि भाई अभी तक सारे के सारे डायनासोर के बच्चे नहीं मिले हैं, अभी तक भी इनके अंदर बहुत सारे बच्चे लापता है। चलो भाई let's go.
One hour later.
तो भाइयों बहुत सारे बच्चों को छुड़ाने के बाद भी हम लोग जा रहे हैं और भी बच्चों को ढूंढने के लिए। वैसे ये नदी पार करके ही मेरे को जाना पड़ेगा। अरे भाई ये नदी पार करना थोड़ा बहुत मुश्किल है, क्योंकि नदी के अंदर पूरी कार ही डूबने वाली है। ओ मेरे डोगी लोग भी पानी के अंदर डूब चुके हैं, ये कहीं नीचे ना गिर जाए। चलो भाई हमारी कार तो निकल रही है धीरे धीरे, मेरे को एकदम धीरे धीरे चलाना पड़ेगा। वैसे भी हम लोग भाई पहाड़ी के ऊपर जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे भाई मेरे को लोकेशन मिली है उसकी, यानी वहाँ पे वो हो सकती है, उसकी होने के चांस बहुत ज़्यादा है। चलो भाई जल्दी से अभी कार को भगाते हुए से धीरे भी चलाना पड़ेगा। हम लोगों ने दोस्तों इतने सारे बच्चों को छुड़ाया है ना, तो हम लोगों को भाई इनाम तो मिलेगा, मेरे को पक्का पता है, पुलिस वालों की तरफ से, या फिर वो यानी डायनासोर है ना, वो लोग भाई मेरे लिए कुछ ना कुछ तो करेंगे भाई। हमेशा मैं इनकी मदद करता हूँ ना, तो ये लोग भी भाई मेरी हमेशा मदद करेंगे। चलो भाई let's go, मेरे को धीरे धीरे चलाना पड़ेगा। अरे भाई मैं कितनी ऊपर आ चुका हूँ, कुछ ज़्यादा ही ऊपर आ गया क्या मैं? गाड़ी भी फिसलने वाली अब तो, नहीं जा पा रहा हूँ यार मैं तो, कहीं गाड़ी पीछे की तरफ ना जाए और हम लोग दोबारा से उस नदी के अंदर डूब सकते हैं। नहीं नहीं मेरे को निकालना पड़ेगा भाई कैसे भी। वैसे यहाँ पे मेरे को कोई भी नज़र नहीं आ रहा है, हम लोग काफ़ी दूर आ चुके हैं। शायद से इस पहाड़ी पे कोई भी नहीं रहता है यार, मैंने सोचा कि वो यहाँ पे हो सकती है पहाड़ी के ऊपर। चलो कोई ना, हम लोग किसी दूसरी जगह पे जाएंगे SCARY TEACHER को ढूंढने के लिए। और आप लोगों ने भाई अभी तक भी इस video को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर पहली बार इस चैनल पे आए हो तो जल्दी से लाइक कर दो भाई। और मैं और भी ऊपर जाने की कोशिश करता हूँ। वैसे SCARY TEACHER भाई यहाँ से सब कुछ देख सकती है, ये पहाड़ी काफ़ी ऊपर है और मेरे को यहाँ पे कोई ना कोई दिखा भाई। वो घर तो नहीं है लेकिन घर की तरह ही यानी कुछ ना कुछ मेरे को लग रहा है। चलो भाई वहाँ पे जाऊँ क्या मैं? यार ये तो काफ़ी अजीब है भाई, ये घर भी नहीं है तो फिर क्या है? डॉगी जल्दी से यानी पता करो कि यहाँ पे कोई ना कोई है क्या भाई, तुम्हें किसकी स्मेल आ रही है? यानी भाई मैं चारों तरफ एक बार घूम कर देख लेता हूँ, यानी कहीं ना कहीं रास्ता तो होगा अंदर जाने का। यार ये तो काफ़ी अजीब चीज़ है भाई, मैं तो पहली बार देख रहा हूँ ऐसी चीज़। यानी चारों तरफ से ये बंद है, मेरे को गाड़ी रोक कर ही देखना पड़ेगा। ठीक है भाई मैं अंदर भी जाऊंगा अगर अंदर जाने का रास्ता मिला तो। लेकिन एक सेकंड भाई, सबसे पहले इन डॉगियों को समझाना पड़ेगा। अगर मेरे ऊपर हमला हुआ ना तो भाई तुम लोग जल्दी से अंदर आ जाना। वैसे ये लोग अंदर तो नहीं आ पाएंगे। चलो कोई ना, एक बार अंदर जाकर देख ही लेते हैं, शायद से अंदर भाई डायनासोर के बच्चे भी हो सकते हैं, या फिर हो सकती है वो SCARY TEACHER जो कि भाई अभी सो रही होगी दिन के अंदर। वैसे भी उसको रात में मजा आता है ना बच्चों को पकड़ने में। चलो भाई मैं अंदर जाता हूँ फिर से। भाई मैं तो नीचे गिर गया। ओह इस बार यानी पता नहीं क्या होगा अंदर। वो मेरे को यानी डायनासोर की पूंछ दिखी भाई, अभी वो डायनासोर की थी ना पूंछ।
चलो भाई हम लोगों ने और भी ज़्यादा बच्चे ढूंढ लिए हैं। भाई इतने सारे बच्चे और मेरे भी यानी जितने भी बच्चे थे ना घर पे, वो सब लोग इधर मिल चुके हैं। भाई ये देखो प्यारी वगैरह आराम से घूम रही है। यार तुम्हारे साथ में उसने कुछ किया तो नहीं, लेकिन फिर वो SCARY TEACHER इनके साथ में करना क्या चाहती है भाई? इन सबको यहाँ पे किडनैप करके रखा है भाई, ये लोग भूख प्यास से मरने वाले हैं यार, इनको उसने कुछ भी नहीं खिलाया। चलो भाई इन सबको मैं यहाँ से निकालता हूँ और इन सबको मैं घर पे छोड़ के आऊँगा। लेकिन एक सेकंड भाई, ये क्या जा रहा है? अरे ये क्या चीज़ है, अब बाहर भाग गया भाई, कोई तो था उधर, मेरे को बाहर जाकर देखना पड़ेगा भाई। वो काफी अजीब था, वो डायनासोर का बच्चा तो बिल्कुल भी नहीं था। ओ सीट भाई गलत जगह पे लग गई यार, कुछ ज्यादा ही लग रही है हमारे फ्रैंकलिन भैया के। लेकिन बाहर क्या था भाई, वो बाहर क्या भाग कर गया, यानी कुछ समझ में नहीं आया भाई। मेरे को तो एकदम शेर की जैसे लगा वो। क्या हमारे गेम के अंदर शेर आ चुका है भाई? वो कहाँ पे चला गया? अभी तो यहीं पे था यार। मेरे को इत... अरे रुको रुको रुको, ये क्या चीज़ है अब? अरे भाई ये चिड़िया है कि शेर है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इसने मेरे को अभी तक नहीं देखा है। ये है क्या चीज़ भाई? अरे इसने मेरे को देख लिया और वो मेरी तरफ काफ़ी तेज़ी से आ रही है। क्या ये फ्रैंकलिन भैया को मार डालेगी भाई? लग तो ऐसा ही रहा है, ये दुश्मन है कि भाई दोस्त है पता नहीं, लेकिन ये मेरे ऊपर हमला भी कर सकती। इसके पंजे तो देखो कितने बड़े बड़े। ओ हमला किया इसने। भागो भाई, मैं जल्दी से जाकर कार में बैठ जाता हूँ, या फिर एक सेकंड मेरे को तोप निकालनी पड़ेगी भाई, तोप से ही मेरे को मारना पड़ेगा, वरना ये लोग यार मेरे को भागने तक का भी मौका नहीं देने वाली ये तो। भाई एकदम चिड़िया की तरह पता नहीं क्या चीज़ है। अरे भा ओ नहीं, फ्रैंकलिन भैया खुद भी मर गया। चलो भाई एक बार मरने के बाद भी हम लोग दोबारा से आ चुके हैं। वो तो भाई इन डोगे लोगों का शुक्रिया अदा है कि ये बाकी बच्चों को बचाकर यहाँ पे लेके आ चुके। वो वो था ना भाई मॉन्स्टर की तरह ही, पता नहीं क्या चीज़ थी वो, वो खुद भी मर गई और हमारे फ्रैंकलिन भैया को भी मार दिया था। लेकिन अभी हम लोग दोबारा से आ चुके हैं भाई, यहाँ पे सभी लोग सही सलामत है और बाकी डोगी लोग भी आ चुके हैं शहर के अंदर से। और यहाँ पे देखो भाई मैंने बहुत सारे इन सभी को बचा लिया है और इन सबको वापस से घर भेजने के लिए यहाँ पे दो बड़े बड़े ट्रक बुला लिए हैं। दोस्तों इन सभी बच्चों को घर पे छोड़ने का टाइम आ चुका है, लेकिन एक सेकंड भाई ये ट्रक एकदम हिल कैसे रहा है? ये कोई डांसिंग ट्रक थोड़ी है भाई, आगे से भी हिल रहा है पीछे से भी हिल रहा है भाई, ये तो दिमाग के अंदर नहीं जा रही है। एक सेकंड में ऊपर जाकर देखता हूँ, शायद से नहीं हिलेगा। चलो भाई जल्दी से ऊपर चढ़ता हूँ और अभी देखता हूँ कि हिलता है कि नहीं हिलता है। नहीं हिल रहा है भाई, इसके अंदर भी बग होता है। चलो भाई इसको छोड़ो, हम लोग इन सभी बच्चों को इन ट्रकों के अंदर बैठाते हैं और घर पे छोड़ के आते हैं। और दोस्तों आज का वीडियो हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, लेकिन इसकी टीचर अभी भी नहीं मिली है, पुलिस वाले उसको खोज रहे हैं और वो जैसे ही मिलेगी हम लोग उसको जेल के अंदर डाल देंगे। तो मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।